प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव और स्वाधीनता दिवस के विशेष अवसर पर हमने देश की सामूहिक शक्ति के दर्शन किए हैं। श्री मोदी ने आज आकाशवाणी के मन की बात कार्यक्रम में कहा कि इससे चेतना की अनुभूति हुई है। उन्होंने कहा कि इतने विशाल और विविधतापूर्ण देश में जब तिरंगा फहराने की बात आई तो हर कोई एक ही भावना में बहता दिखा। प्रधानमंत्री ने हर घर तिरंगा अभियान के लिए लोगों के नए नए विचारों की सराहना की। इस संबंध में उन्होंने कृष्णील अनिल का उदाहरण दिया, जो पजल आर्टिस्ट हैं। अनिल ने रिकॉर्ड समय में खूबसूरत तिरंगा मौजिक कलाकृति तैयार की है। प्रधानमंत्री ने दूरदर्शन पर प्रसारित स्वराज धारावाहिक का उदाहरण दिया। ये प्रत्येक रविवार को रात नौ बजे प्रसारित होता है। प्रधानमंत्री ने देशवासियों से 75 सप्ताह का ये धारावाहिक देखने की अपील की।
खुशी की बात बताना चाहता हूँ। अभी कुछ दिन पहले मुझे भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय के कार्यक्रम में जाने का अवसर मिला। वहाँ उन्होंने स्वराज दूरदर्शन की सीरियल का स्क्रीनिंग रखा था। मुझे उसके प्रीमियर में जाने का मौका मिला। ये आजादी के आंदोलन में हिस्सा लेने वाले अनसुने नायक नायिकाओं के प्रयासों से देश की युवा पीढ़ी को परिचित कराने की एक बेहतरीन पहल है। दूरदर्शन पर हर रविवार रात 9 बजे इसका प्रसारण होता है और मुझे बताया गया कि 75 सप्ताह तक चलने वाला है। मेरा आग्रह है कि आप समय निकालकर इसे खुद भी देखें और अपने घर के बच्चों को भी जरूर दिखाएँ। और स्कूल कॉलेज के लोग तो इसको रिकॉर्डिंग करके जब सोमवार को स्कूल कॉलेज खुलते हैं तो विशेष कार्यक्रम की रचना भी कर सकते हैं, ताकि आजादी के जंग के इन महानायकों के प्रति हमारे देश में एक नई जागरूकता पैदा होगी।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सितंबर का महीना त्योहारों के साथ साथ पोषण से जुड़े अभियान के लिए समर्पित है। प्रत्येक वर्ष एक से तीस सितंबर के बीच पोषण माह मनाया जाता है।
आराधना का पर्व गणेश चतुर्थी है। गणेश चतुर्थी यानी गणपति बप्पा के आशीर्वाद का पर्व। गणेश चतुर्थी के पहले ओणम का पर्व भी शुरू हो रहा है। विशेष रूप से केरला में ओणम शांति और समृद्धि की भावना के साथ मनाया जाएगा। 30 अगस्त को हरतालिका तीज भी है। ओडिशा में 1 सितंबर को नुआखाई का पर्व भी मनाया जाएगा। नुआखाई का मतलब ही होता है नया खाना, यानी ये भी दूसरे कई पर्वों की तरह ही हमारी कृषि परंपरा से जुड़ा त्योहार है। इसी बीच जैन समाज का संवत्सरी पर्व भी होगा। हमारे सभी पर्व हमारी सांस्कृतिक समृद्धि और जीवंतता के पर्याय हैं। मैं आप सभी को इन त्योहारों और विशेष अवसरों के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ।
प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश के मंडला में मोचा ग्राम पंचायत में बने अमृत सरोवर की भी चर्चा की। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के पास बने इस सरोवर से इलाके की सुंदरता भी बढ़ी है। प्रधानमंत्री ने कहा कि अमृत सरोवर अभियान वर्तमान में अनेक समस्याओं का समाधान तो करता ही है, ये आने वाली पीढ़ियों के लिए भी उतना ही आवश्यक है। इस अभियान के तहत पुराने जलाशयों का कायाकल्प किया जा रहा है और नए सरोवर बनाए जा रहे हैं।